हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे। मैं पूजा शर्मा स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की डेट में हर कोई यही चाहता है कि खूबसूरत स्किन के साथ उनके जो बाल हैं वो भी पूरी तरह से सिल्की, स्मूथ और शाइनी हो। किसी भी तरह का Hair Fall अगर आपको हो रहा है या फिर आपके बालों में बहुत ज़्यादा फ्रीजीनेस हो चुका है तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आपको केयरफुली इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। और दो स्टेप्स जो मैंने इसमें बहुत ही ज़्यादा सिंपल लेकिन बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, केयरफुली फॉलो करना है। थॉटफुली अगर आप इन दोनों स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो आप अपने बालों का झड़ना एकदम से स्टॉप कर सकते हैं। आपको मार्केट में मिलने वाले कंडीशनर होते हैं उनसे आपको छुट्टी मिल सकती है। जी हाँ, सिर्फ हफ्ते में एक बार आप इस हेयर पैक को लगा लीजिए। किसी भी तरह का स्पा ट्रीटमेंट हो या फिर कंडीशनर हो, आपको यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस छोटी सी वीडियो में मैं आपके साथ एक hair mask शेयर करने वाली हूँ, उसी के साथ शैम्पू करने का एक ऐसा हैक शेयर करूंगी जिसको अगर आप इस hair mask के साथ यूज करते हैं ना तो इसका जो है डबल बेनिफिट आपके बालों को हो सकता है। जी हाँ, तो complete video को देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। अगर आप चाहते हैं कि इस hair mask का फ़ायदा आप पूरी तरह से उठा सकें और आप अपने बालों को सिल्की, स्मूथ और लंबा घना काला बना सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं, मुझसे पहली बार मिल रहे हैं, तो नीचे दिए हुए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिएगा विद बेल आइकन और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक भी कीजिएगा, आपका प्यार झलकता है।
तो फर्स्ट स्टेप में हमें करना है अपने बालों पर hair mask को अप्लाई। तो ये hair mask बहुत ही ज़्यादा इजी है बनाना। उसके लिए आपको चाहिए एक चम्मच चावल। किसी भी तरह के चावल आपके घर में हैं आप उनका यूज़ कर सकते हैं। इसमें ऐसे न्यूट्रिशंस होते हैं कि जो आपके बालों को चमकदार और लंबा घना बनाते हैं। आपको पता है कि चाइनीज़ लड़कियों के बाल इतने चमकदार क्यों होते हैं, उनकी स्किन इतनी ग्लोई क्यों होती है, क्योंकि अपने वो स्किन केयर और हेयर केयर में चावल का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो चावल को दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लीजिए। जब धोएंगे ना आप इस चावल को तो ये जो पानी है ना आपको ऐसे वेस्ट नहीं करना है, आपको इसको स्टोर कर लेना है। और ये बहुत अच्छी खाद है आपके प्लांट्स के लिए, तो आप इनको अपने पौधों में डाल सकते हैं जिनसे उनकी बहुत अच्छी ग्रोथ हो सकती है। तो अच्छी तरह से दो से तीन बार धो लेने के बाद नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आपने इसमें डालना है एक चम्मच मेथी दाना यानी कि फेनिग्रिक सीड्स। ये बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा मैजिकली वर्क करता है और बालों को सिल्की स्मूथ बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। और इन दोनों को मिक्स करने के बाद आप इसमें आधा गिलास पानी डाल दीजिए और इसको तीन से चार घंटे के लिए या फिर ओवरनाइट के लिए सोक करके एज इट इज़ आपने रख देना है। और जब आपको लगे कि ये दोनों चीज़ें अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी हैं, सोख हो चुकी हैं पानी में, सारे न्यूट्रिशंस जो हैं इस पानी में इसके आ चुके हैं, तो आपने क्या करना है, इसको थोड़ा सा अपने हाथों से मसल देना है ताकि और अच्छी तरह से ये जो पानी है पावरफुल बन जाए। ये जो पानी है ना, ये अपने आप में एक कंप्लीट रेमेडी है Hair growth के लिए, बालों को स्मूथ बनाने के लिए। और ये सोक्ड जो हमारे राइस और fenugreek सीड्स हैं, इसमें हम ऐड करेंगे एक अच्छा खासा पका हुआ बनाना। यहाँ पर आपको मैं एक बात क्लियर कर दूं कि आप अपने बालों की ग्रोथ के हिसाब से, लेंथ के हिसाब से सारी चीज़ों को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब आपने क्या करना है, एक मिक्सी जार में सारी चीज़ों को ट्रांसफ़र कर लेने के बाद दो से तीन चम्मच डाल देने हैं कोकोनट ऑयल, जो कि हम सभी जानते हैं कि कोकोनट ऑयल बहुत अच्छा होता है बालों की ग्रोथ के लिए। तो पेस्ट बना लेने के बाद आप किसी कपड़े या फिर छन्नी की हेल्प से इसको छान लीजिए ताकि इसके जो मोटे-मोटे ग्रैनुअल्स हैं ना वो सेपरेट हो जाए और जब आप बाल धोएं तो आपको धोने में किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। अगर थोड़े बहुत ग्रैनुअल्स जो आपके बालों में रह भी जाते हैं तो डोंट वरी, सूख जाने के बाद जब आप एक बार कंघी कर देंगे ना तो वो सारे के सारे निकल जाएंगे। तो अच्छी तरह से ये सारा पेस्ट अपने बालों पर लगा लीजिए, जड़ों पर अप्लाई कीजिए, लेंथ पर अप्लाई कीजिए। ये hair mask एक ऐसा hair mask है जो आपकी ग्रोथ को बहुत ही ज़्यादा प्रमोट करेगा, हेयर फॉलिकल्स को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करता है। मेथी दाना और चावल का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छी रेमेडी है, आपके स्कैल्प को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी कर देगी। अक्सर जो हमारी लेंथ होती है ना वो बहुत ही ज़्यादा ड्राई फ्रीजी हो जाती है, तो लेंथ पर अच्छी तरह से अप्लाई कीजिए। अच्छी तरह से लगा लेने के बाद आधा घंटा या फिर 45 मिनट तक आपको इसको रखना है और शॉवर कैप या फिर पॉलीथीन से अपने सर को आप ढककर ही इसको रखेंगे। जब तक ये hair mask हमारे सर पर लगा हुआ है हम अपने शैम्पू को रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए आपने वही पानी जो मेथी दाना और चावलों का पानी हमने स्टोर करके रखा है उसके साथ हम अपने शैम्पू को डिल्यूट करेंगे, जिससे हमारे बालों पर इस hair mask का डबल बेनिफिट होगा। जी हाँ, ये अपने आप में एक परफेक्ट, एक कंप्लीट रेमेडी है आपके Hair growth को करने के लिए, आपके Hair Fall को स्टॉप करने के लिए, सिल्की स्मूथ बनाने के लिए। तो आपके लेंथ के अकॉर्डिंग जितना शैम्पू आपको यूज़ होता है अपने बाल धोने के लिए उतना शैम्पू आप इस पानी में Mix कर लेंगे। और थर्ड इंग्रेडिएंट आप इसमें डालेंगे एप्पल साइडर विनेगर। ये एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज से रिच होता है, बालों में बहुत अच्छी सी शाइन देता है। अगर आपके पास एप्पल साइडर विनेगर नहीं है तो आप यहाँ पर नींबू का रस दो चम्मच ऐड कर सकते हैं। जैसे ही आपको लगे कि आधा घंटा हो गया है, इससे अपने बालों को अच्छी तरह से धो दीजिए और नेचुरली अपने बालों को सूखने दीजिए। हफ्ते में सिर्फ एक बार इस रेमेडी को यूज करने के बाद एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिएगा। Take care and bye bye.